सो हेलो बच्चों, आज हम आगे bills of exchange के पार्ट 2 वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स और due date का कैलकुलेशन। बहुत बार हमारे एग्जाम में, चाहे वो CHSE हो चाहे cbse हो, due date calculation पे बहुत बार न्यूमेरिकल 1 मार्क, अ, क्वेश्चंस आते हैं। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट, जब आप पूरा फुल फ्लेज नंबर करते हैं 8 मार्क्स वाला, तब भी यही due date का कैलकुलेशन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सो लेट्स बिगिन। लेकिन उसके पहले कुछ छोटी-छोटी बातें हम डिस्कस करेंगे। एक बार मैं आपको ये भी रिकॉल कराता हूँ मैंने लास्ट क्लास में क्या, लास्ट लेक्चर वीडियो में क्या पढ़ा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं दी-, देखा तो पहले उसको देख के इसको देखेंगे तो आपको ज्यादा समझ में आएगा। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि Bill of Exchange क्या है, bills of, bills of exchange क्यों आया, इसका मीनिंग क्या है, कितने इसके पार्टीज होते हैं, इसको ड्रॉ करने के, बनाने के फायदे क्या-क्या हैं। उसके अलावा हमने बात की थी कि Bill of Exchange के बाकी जो इसका फॉर्मेट वगैरह इस बारे के बारे में हमने बात की थी। साथ में हमने इसका कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था और प्रॉमिसरी नोट के बारे में बात की थी। सो, आज आ जाती हैं कुछ बेसिक टर्म्स, ठीक है। सो, आज का टॉपिक क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स जो bills of exchange में हमें जानने चाहिए। The first term is called term of the bill. देखो, जितने दिन के लिए हम बिल ड्रॉ करते हैं, हमने तो आपको याद होगा हमने लास्ट क्लास डिस्कस किया था कि bills of exchange ड्रॉ कब करते हैं, जब एक व्यक्ति को किसी और से पैसा लेना होता है, चाहे वो सामान बेच के पैसा लेना हो या किसी बात का पैसा लेना होता है, तो वो बिल ड्रॉ करता है, एक कागज बनाता है जो लीगल डॉक्यूमेंट होता है जिसमें स्टाम्प वगैरह लगा होता है, या अगर मैं बोलूं कि एक तरह का स्टाम्प पेपर होता है जो एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है, and that document is called bills of exchange. इसी डॉक्यूमेंट का नाम होता है बिल्स रिसीवेबल, जिसको पैसा लेना है और जिसको पेमेंट देना है, दैट्स कॉल्ड बिल्स पेबल। तो इस पूरे के पूरे डॉक्यूमेंट में एक डेट लिखा होता है, एक टाइम लिखा होता है, कितने दिन बाद ये बिल जाके वैलिड होगा। से अगर मान लो हमने एक बिल ड्रॉ किया, आ, अगर हमने एक बिल ड्रॉ किया से 2 महीने के लिए, ठीक है, तो टर्म ऑफ द बिल कितना हो गया, 2 मंथ्स। जैसे मान लो ये एक बिल है और इस बिल पे लिखा गया है 2 मंथ्स, तो ये जो 2 मंथ्स लिखा गया है ना, this is called term of bill. और ये जो 2 महीना जब जिस दिन एक्सपायर करेगा, जिस दिन ये 2 महीना खत्म होगा, तब जाके इस बिल की वैलिडिटी, मतलब बिल लेने का पैसा, हमारा पैसा रियली ड्यू होगा। तो टर्म ऑफ बिल हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ा एक ऐसा period, this is the period, वो पीरियड है for which the bill is run for the date of the bill. In other words, ये एक्सपायरी होने के बाद बिल क्या हो जाएगा, ड्यू फॉर पेमेंट हो जाएगा, जैसे हमने बात की।
अगर मैंने बिल ड्रॉ किया तीन महीने के लिए तो जिस दिन बिल तीन महीना खत्म होगा उस दिन ये बिल पेमेंट के लिए ड्यू हो जाएगा और इस तीन महीने को, इस तीन महीने को हम बोलेंगे term of the bill. I hope clear? Yes sir. Example वही है। नेक्स्ट आता है डेट ऑफ मैच्योरिटी। देखो जिस दिन हमने बिल ड्रॉ किया और जितना दिन के लिए ड्रॉ किया, जिस दिन ये बिल एक्सपायर करेगा या ये पीरियड जितना पीरियड ड्रॉ किया यानी टर्म ऑफ the bill जो हमने डिस्कस किया अभी, वो जिस दिन एक्सपायर करेगा उस दिन, उस डेट को बोलेंगे हम डेट ऑफ मैच्योरिटी, यानी कि डेट ऑफ मैच्योरिटी में हम पैसा मांगने जाएंगे किसके पास? ड्रॉई के पास। ओके, डेट ऑफ मैच्योरिटी कैसे काउंट करते हैं? तो सबसे पहले टर्म ऑफ the bill, जिस दिन हमने डेट ड्रॉ किया वो डेट लेते हैं, टर्म ऑफ the bill को ऐड करते हैं, तीन एक्स्ट्रा डेट लेते हैं जिसको हम बोलते हैं डेज ऑफ ग्रेस। क्या होता है हम डिस्कस करेंगे। सो डेट ऑफ मैच्योरिटी क्या है? Date on which payment of instrument falls due. जिस दिन ये ड्यू होगा, जिस दिन हम पेमेंट लेने के लिए जाएंगे उस डेट को बोलेंगे date of maturity. Days of grace मैंने बताया, अगर आपको याद होगा तो मैंने बताया था कि ये सारी चीजें हम नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के अंदर डिस्कस करते हैं, ठीक है। उसी में तीन ये बिल, तीन इंस्ट्रूमेंट डॉक्यूमेंट बताए गए, cheques, bills of exchange and promissory note. तो उसी बिल्स, उसी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट में तीन एडिशनल डेट, कितने? तीन, three additional dates allowed, dates allowed होते हैं किसको? ड्रॉई को, और, और above, above the date term of the bill. फिर से बोल रहा हूं, तीन एडिशनल डेज जो टर्म ऑफ the bill के एक्स्ट्रा उसके ऊपर दिया जाता है ड्रॉई को मनी अरेंज करने के लिए, that is called days of grace. तो सर जब बिल तीन महीने का होगा तो तीन दिन देंगे और दो महीने के बिल में दो, दो दिन देंगे, एक महीने में एक दिन देंगे, ऐसा नहीं। जितने दिन का भी बिल हो ये तीन दिन फिक्स्ड है। Irrespective of term of the bill, these three days are fixed. समझ में आई बात? ओके, तो हमने क्या डिस्कस किया? Three additional days allowed to drawee after nominal due dates. ठीक है, जिस नॉमिनल due date के बाद ये जिस दिन खत्म होगा उसको हम बोलते हैं नॉमिनल due date. ठीक है, to make payment to the bill of amount is called days of grace. समझ में आई बात? Yes sir. अब एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो एक बिल हमने ड्रॉ किया पांच जनवरी को, ठीक है, बिल का जो टर्म है, अब देखो यहां पर दो तीन चीजें, ये फिफ्थ जनवरी को हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे डेट ऑफ ड्रॉ, ठीक है, और ये जो तीन महीना है इसको हम बोलते हैं टर्म ऑफ बिल, ठीक है। तो हमने बिल ड्रॉ कब किया? 5 जनवरी को। तो date of drawing is, is fifth of January, और उसके बाद हम 3 महीना ऐड करेंगे। कौन सा 3 महीना? जो टर्म ऑफ द बिल था, ठीक है। और साथ में 3 दिन एक्स्ट्रा ऐड करेंगे जो हमने बात की, that is days of grace. तो देखो 5 जनवरी से 3 महीना ऐड करो, जन-, 5 जनवरी टू 5 फरवरी 1 महीना, February to March, March to April, यानी कि हमारा ड्यू डेज कब आ रहा है? नॉमिनल ड्यू डेज आ रहा है, अ, बिना एडिशनल, अ, 3 दिन लिए, डेज ऑफ ग्रेस लिए, that is fifth of January, fifth of sorry April. 3 दिन एक्स्ट्रा ऐड करें क्या? डेज ऑफ ग्रेस, तो जो हमारा due date आएगा that is 8 of April. I hope समझ में आई बात। यस सर, ओके। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम ध्यान बात करते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है for calculating date of maturity, ठीक है। पहला, the term of the bill is, if अगर मान लो जो टर्म ऑफ द बिल है ये अगर दिया है मंथ में, then days in the month is irrelevant. Sir समझ में नहीं आया। देखो अगर मैंने एक बिल ड्रॉ किया जनवरी 5 को, जो अभी हम डिस्कस किए थे, फॉर 3 मंथ्स, ठीक है, तो बताओ जनवरी में कितने दिन होते हैं? सर 31। फरवरी में जनरली कितने होते हैं? 28, लीप ईयर को छोड़ के। तो अगर हम ये term of the bill months में है, मंथ्स में है, तो ये भी 1 मंथ्स है और ये भी 1 मंथ्स है, ठीक है। इस महीने के अंदर कितना दिन है ये इरिलेवेंट है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। I hope मेरी बात समझ में आई। तो अगर तुम्हें ध्यान से एग्जाम में देखना है कि जो टर्म ऑफ द बिल है whether it is expressed in the month और whether it is expressed in days. If it is expressed in month तो जो डेज इन द मंथ हुआ that is ignored, उसको हमें इग्नोर करना है। लेकिन अगर वो एक्सप्रेस इन डेज में है, मान लो वो डेज में है, से 60 डेज के लिए हमने बिल ड्रॉ किया, और बिल ड्रॉ कब किया? फिफ्थ ऑफ जनवरी को। तो जनवरी में कितना बचा? जनवरी में 26 डेज लेंगे, प्लस फरवरी में कितना लेंगे? 28 डेज। कितने हो गए? 26 और 28 प्लस मार्च में, तो ये हो गया 54। मार्च में लेंगे 6 दिन प्लस 3 दिन एक्स्ट्रा, ठीक है, यानी कि नाइन्थ ऑफ द मार्च। समझ में आई बात? तो इन शॉर्ट मैंने क्या बताया, फटाफट बताओ जल्दी। ओके, सो मेरे बाल लाल बाल गोपाल, हमने ये डिस्कस किया कि अगर term of the bill month में दिया है तो एक महीने में कितने दिन होगा, days in the month is irrelevant. हमारे लिए फरवरी भी एक महीना है और जनवरी भी एक महीना है, इवन दो फरवरी में 28 दिन होता है और जनवरी में 31 दिन होता है। लेकिन अगर ये बिल एक्सप्रेस है इन मंथ।
सॉरी इन डेज, तो month in the days is important. फरवरी को एक महीना नहीं काउंट करेंगे, it is counted as 28 days. Hope clear? Yes sir. Next आते हैं जब due date फॉल करता है ऑन पब्लिक हॉलिडे। किस पे? On public holiday. अब देखो ध्यान रखना, जब भी मैं पब्लिक हॉलिडे की हम बात यहां कर रहे हैं तो कौन सा पब्लिक हॉलिडे? तो एज पर सेंट्रल गवर्नमेंट जो पब्लिक हॉलिडे डिक्लेयर करता है, ठीक है sir. Example, example second October, example 26 January, example fifteenth of August, इनको हम बोलेंगे पब्लिक हॉलिडे, ठीक है। अब उड़ीसा में नुआखाई का, बिहार में छठ पूजा का, तो ये सारे पब्लिक हॉलिडे में काउंट नहीं होंगे because negotiable instrument में इनको पब्लिक हॉलिडे अभी तक नहीं माना गया, ठीक है। सो अगर पब्लिक हॉलिडे फॉल करता है, ये फॉल हो सकता है हमें पहले से पता हो, जिसको हम बोलते हैं नोन हॉलिडेज। अगर नोन हॉलिडेज है और हो सकता है कि इमरजेंसी हॉलिडेज हो, अगर अननोन है, नोन हॉलिडेज है, तो हम क्या करेंगे, suppose to be one day earlier, यानी कि एक दिन पहले लेना है। और अगर अननोन है, क्या है अननोन है, पहले से पता नहीं। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी का डेथ ऑफ नेशनल लीडर का डेथ हुआ and public holiday is declared, तो हमें पहले से पता नहीं था, उसमें क्या करेंगे, एक दिन बाद लेंगे। एग्जाम्पल मान लो से टेंथ मार्च को हमारा फॉल कर रहा है और उसी दिन एक इमरजेंसी पब्लिक हॉलिडे डिक्लेयर हो गया, तो इस due date को हम कब ले जाएंगे, due date को ले जाएंगे इलेवेंथ मार्च को। और अगर मान लो 26 जनवरी को फॉल किया तो इसमें किसमें कितना लेंगे, 25 जनवरी। समझ में आया? यानी कि अगर नोन हॉलिडेज है तो एक दिन पहले, अननोन हॉलिडे है तो एक दिन बाद में। एग्जाम्पल के लिए अगर मान लो हमने बिल ड्रॉ किया on twenty third of December for one month, तो बताओ due date क्या होगा बच्चों, जल्दी बताओ। तो Date of drawing is कब है, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर, प्लस करेंगे वन मंथ और प्लस करेंगे थ्री डेज ऑफ गेस्ट, तो ये आया ट्वेंटी सिक्स जनवरी। हमको क्या लेना है, एक दिन पहले, यानी लेंगे twenty fifth of January. Hopefully clear? Yes sir, clear. तो एक फटाफट नंबर करते हैं, कुछ जल्दी से आ जाते हैं कुछ नंबर में, देखते हैं किसमें है दम। मान लो ये कुछ एग्जांपल्स हैं। अगर फर्स्ट जनवरी को हमने बिल ड्रॉ किया, तीस अप्रैल को बिल ड्रॉ किया, फर्स्ट जुलाई को बिल ड्रॉ किया और ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को बिल ड्रॉ किया, ट्वेल्थ जुलाई को बिल ड्रॉ किया, टेंथ जनवरी को किया, लेकिन थर्टींथ अप्रैल इमरजेंसी हॉलिडे है। ये डेट्स ऑफ बिल है। और कितने महीने का ड्रॉ किया, पहला केस में हमने ड्रॉ किया तीन महीने का, दूसरे में दो महीने का, तीसरे केस में थर्टी डेज का, डेज में एक्सप्रेस्ड है। ट्वेंटी थर्ड नवंबर को हमने ड्रॉ किया वन मंथ के लिए, ट्वेल्थ जुलाई को ड्रॉ किया तीस दिन के लिए और टेंथ जनवरी वाला हमने ड्रॉ किया तीन महीने के लिए। तो इनका due date आपको मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है जल्दी से। ओके, सो आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। Okay done, so let's check कि आपका और मेरा आंसर सेम है क्या। तो सबसे पहले ये तो क्वेश्चन था डेट ऑफ बिल। अब due date में आते हैं। अगर फर्स्ट जनवरी को हमने ड्रॉ किया था उसका due date फोर्थ अप्रैल, तीस अप्रैल वाले का due date क्या होगा थर्ड जुलाई, फर्स्ट जुलाई वाले का due date क्या होगा सेकेंड सितंबर, ट्वेंटी थर्ड दिसंबर वाले क्या होगा ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी, ट्वेंटी सिक्स जनवरी हो रहा था लेकिन हम कौन सा लेंगे ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी, एक दिन पहले। फर्स्ट जुलाई वाला कौन सा लेंगे फोर्थ अगस्त, और टेंथ जनवरी जो हमने ड्रॉ किया था ये इसका due date हो रहा है थर्टींथ अप्रैल, लेकिन हम कौन सा लेने वाले हैं fourteenth of April, because emergency था तो एक दिन बाद में लेने वाले हैं। Done, yes sir.